जय हिंद दोस्तों, आपका अपने YouTube channel physical education Fiza में आप सभी का स्वागत है। और मैं आज लेकर के आया हूँ एक न्यू सीरीज 25 क्वेश्चन की सीरीज है जो एग्जाम के लिए बहुत ही हेल्पफुल है। तो सीरीज हम स्टार्ट करते हैं और स्टार्ट करने से पहले एक बार हम फिर पुनः आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि वीडियो को please like share and subscribe जरूर करिए, जिससे आने वाले एग्जाम्स के लिए ये वीडियो आपको बहुत ही हेल्पफुल हो। तो स्टार्ट करते हैं question number first. YMCA Bharat की राष्ट्रीय काउंसिल का गठन कब किया गया? तो ये कब किया गया था? 21 फरवरी 1891 को किया गया था। अब एग्जाम में पूछ देता है अक्सर कि YMCA का फुल फॉर्म क्या होता है, तो जो YMCA का फुल फॉर्म होता है वो होता है यंग मैंस क्रिश्चियन एसोसिएशन होता है। ओके, YMCA कब इस्टेब्लिश हुआ ये भी पूछ देता है एग्जाम में। तो YMCA जब इस्टेब्लिश हुआ वो 6 जून 1844 को इस्टेब्लिश हुआ। और किसके द्वारा हुआ था? ये हुआ था जॉर्ज विलियम के द्वारा हुआ था। ओके, याद रखिएगा दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, YMCA की भारतीय इकाई का वर्तमान मुख्यालय कहाँ है? वर्तमान मुख्यालय पूछा गया है तो कहाँ पे है? ये है नई दिल्ली में है। Option number C is right answer. Next question, सन 2003 में प्रथम एफ्रो एशियन गेम्स का आयोजन कहाँ किया गया? 2003 में प्रथम एफ्रो एशियन गेम्स का जो आयोजन किया गया था वो हुआ था हैदराबाद में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, माका ट्रॉफी सर्वाधिक बार जीतने वाला विश्वविद्यालय कौन सा है? तो मौलाना अबुल अबुल कलाम आजाद ट्रॉफी सर्वाधिक बार जीतने वाली यूनिवर्सिटी वो कौन सी है? तो वो है GNDU, Guru Nanak Dev university. Okay, सर्वाधिक बार कितनी बार जीत चुकी है? टोटल 22 बार जीत चुकी है अब तक। इसकी कब इस्टेब्लिश हुआ मौलाना माका ट्रॉफी? तो ये इस्टेब्लिश हुआ है 1956-57 में इस्टेब्लिश हुआ है। अब इसकी पुरस्कार राशि जान लेते हैं। पुरस्कार राशि प्रथम विनर को कितनी दी जाती है? तो विनर को जो दी जाती है वो दी जाती है 15 लाख रुपए दी जाती है। सेकंड प्राइज कितना होता है? तो जो सेकंड प्राइज होता है 7.5 लाख होता है। और थर्ड प्राइज क्या होता है, कितना होता है? थर्ड प्राइज होता है 4.5 लाख रुपए होता है, 4.5 लाख रुपए होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, विकास और शांति के लिए अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस किस वर्ष प्रारंभ हुआ? तो विकास और शांति के लिए फर्स्ट टाइम, अ, किस वर्ष आरंभ हुआ अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस? तो ये आरंभ हुआ है 6 अप्रैल 2014 को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारतीयम किसके लिए आयोजित होता था? तो भारतीयम शब्द जो है किसके लिए आयोजित होता था? तो ये होता था सामूहिक लयबद्ध क्रियाओं के लिए आयोजित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में मनोरंजन आंदोलन का प्रारंभ किया। तो भारत में मनोरंजन आंदोलन का प्रारंभ किसने किया? तो ये किया था जीडी सोढ़ी ने किया था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। राजकुमारी अमृत कौर मंत्री थी। तो राजकुमारी अमृत कौर, अ, कौन सी मंत्री थी? ये मंत्री थी स्वास्थ्य मंत्री थी। और एग्जाम में अक्सर पूछता है कि यह किस गेम से रिलेटेड थी, तो यह राजकुमारी अमृत कौर जी जो थी ये टेनिस की प्लेयर थी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अखिल भारतीय खेल परिषद का गठन हुआ। तो जो अखिल भारतीय खेल परिषद का गठन हुआ है वो हुआ है 1954 को हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय अनुशासन योजना प्रारंभ हुई। तो जो राष्ट्रीय अनुशासन योजना प्रारंभ हुई है वो 1954 में प्रारंभ हुई। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारतीय विद्यालय खेल महासंघ का गठन किया गया। तो भारतीय विद्यालय खेल महासंघ का जो गठन हुआ है वो भी हुआ है 1954 का को हुआ है। ओके, ये तीनों क्वेश्चन 1954 ही है इसका आंसर, तो आप सभी लोग याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्वेश्चन को कब कहाँ से घुमा दे ये पता नहीं है। Next question, Asian Games Federation का प्रथम अध्यक्ष कौन था? जो फर्स्ट टाइम एशियन गेम्स हुआ था उसका प्रेसिडेंट, अ, कौन था? तो वो थे यादवेंद्र सिंह थे, फर्स्ट प्रेसिडेंट थे एशियन गेम्स फेडरेशन के। कब, अ, कब हुआ था Asian game? Asian game first हुआ था वो हुआ था 1951 को हुआ था। और कब से कब हुआ था? 4 मार्च से 11 मार्च के बीच हुआ था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
निम्न में से कौन सा खेल क्षेत्र का सर्वोच्च पुरस्कार है? तो कौन सा खेल का पूछा है सर्वोच्च पुरस्कार है, तो वो कौन सा है? मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार है, सबसे सर्वोच्च पुरस्कार गेम का। इसकी पुरस्कार राशि कितनी होती है? तो पुरस्कार राशि होती है 25 लाख रुपए होती है। पहले मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड का नाम क्या था? राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड था। ये कब इस्टेब्लिश हुआ? 1991-92 में इस्टेब्लिश हुआ, तब से दिया जाता है। और अर्जुन पुरस्कार देख लेते हैं, तो अर्जुन पुरस्कार कब से दिया जाता है? 1961 से दिया जाता है। इसकी पुरस्कार राशि कितनी होती है? इसकी जो पुरस्कार राशि होती है होती है 15 लाख रुपए होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हनुमान व्यायाम प्रसारक मंडल की स्थापना किस वर्ष हुई? H V P M, H V P M की स्थापना कब हुई? तो ये हुई 1914 को हुई है, 1914 ईस्वी में हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पंचायत युवा क्रीड़ा और खेल अभियान का गठन कब किया गया? तो जिसको अब इस समय हम लोग कहते हैं पायका, तो ये कब हुई है? तो फर्स्ट अप्रैल 2008 से हो रहा है पायका। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रथम एशियाई खेलों का शुभंकर था, तो प्रथम एशियाई खेलों का शुभंकर क्या था? इसका जो राइट आंसर है option number A is right answer, Jantar Mantar था। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय खेल प्रतियोगिताओं में भारतीय खेल महासंघ किसके सानिध्य में भाग लेते हैं? तो किसके सानिध्य में भाग लेते हैं? Option number C is right answer, भारतीय ओलंपिक संघ के अंतर्गत ये भाग लेते हैं इंटरनेशनल लेवल पे जो भी कंपटीशन होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नेताजी सुभाष राष्ट्रीय खेल संस्थान की स्थापना किस वर्ष की गई? तो किस वर्ष की गई थी? Option number D is right answer, 1961 में की गई थी, 7 मई 1961 से में इस्टेब्लिश हुआ।
भारत में शारीरिक शिक्षा का जनक किसे कहा जाता है? तो भारत में शारीरिक शिक्षा का जनक किसे कहा जाता है? ये कहा जाता है एस सी बक को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय शिक्षा आयोग द्वारा शारीरिक शिक्षा को मान्यता दी गई। तो भारतीय शिक्षा आयोग द्वारा शारीरिक शिक्षा को कब मान्यता दी गई थी? तो ये जो मान्यता दी गई थी ये अठारह सौ बयासी ईस्वी में दी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से किस भारतीय खिलाड़ी को आईओसी ने, इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी ने बिलीव इन स्पोर्ट अभियान, बिलीव इन स्पोर्ट अभियान के लिए एथलीट एम्बेसडर के रूप में चुना है? तो किसे चुना है? ये चुना है पीवी सिंधु को चुना गया है। अब पीवी सिंधु के बारे में थोड़ा जान लें, इनका पूरा नाम पीवी सिंधु क्या है? तो इनका पूरा नाम है पुरसला वेंकट सिंधु, इनका पूरा नाम है। इन्होंने 2016 में ओलंपिक में इन्होंने कौन सा पदक जीता था? इन्होंने रजत पदक जीता था। और 2020 ओलंपिक में जो 2021 में हुआ था उसमें इन्होंने कौन सा पदक जीता था? इन्होंने कांस्य पदक जीता था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस संस्थान द्वारा व्यावसायिक शारीरिक शिक्षा पाठ्यक्रमों को मान्यता दी जाती है? किस संस्थान द्वारा दी जाती है? प्रोफेशनल जो कोर्सेज होते हैं तो दी जाती है एनसीटीई के द्वारा दी जाती है, मान्यता दी जाती है। एनसीटीई का फुल फॉर्म क्या होता है? National council for teacher education होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पोलो खेल का प्राचीन नाम क्या था? तो जो पोलो खेल का प्राचीन नाम था वो था चौगान था। अक्सर क्वेश्चन देखने को मिलता है कि पोलो खेल से किसकी मृत्यु हुई? तो किसकी मृत्यु हुई थी पोलो खेलते हुए? वो कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु हुई थी पोलो खेलते वक्त। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, साई का शारीरिक शिक्षा व शोध के लिए अकादमिक खंड कहाँ स्थित है? तो साई के लिए कहाँ पे अकादमिक खंड स्थित है? Option number C is a right answer. अकादमिक खंड पूछा गया है तो C answer is a right answer, Trivandrum. Okay, SAI कब स्टेब्लिश हुआ इसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। तो साई जो स्टेब्लिश हुआ है स्पोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया 1984 में। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, शारीरिक शिक्षा में Lakshmibai national college of physical education L N C P कहाँ स्थित है? तो ये कहाँ पे स्थित है आप सभी को मालूम होगा। Option number B is a right answer, Gwalior में। ओके, और इस सीरीज के लास्ट क्वेश्चन है ये, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। लक्ष्मीबाई राष्ट्रीय शारीरिक शिक्षा संस्थान L N I P Gwalior science से कब अलग हुआ? तो साइंस से कब अलग हुआ? तो ये अलग हुआ है उन्नीस सौ पंचानवे में। और एल एन आई पी कब इस्टेब्लिश हुआ? नाइनटीन फिफ्टी सेवन में इस्टेब्लिश हुआ। तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी प्लीज़ Like share कमेंट जरूर करिए और बताइए, जिससे मैं आपके लिए एक न्यू वीडियो लेकर के आऊँ। Thanks for watching everyone, bye bye.